हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है आपको हमारे नई वीडियो में। दोस्तों आज आप लोगों के सामने लाया हूँ CRPF LDCE HC/GD का PROFESSIONAL KNOWLEDGE का एक वीडियो, जो आपको आने वाला एग्ज़ाम, डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम का इसमें बहुत ही आपका हेल्प होगा। दोस्तों आइए देखते हैं इस वीडियो को। Number one, nine M M carbine का पूरा नाम क्या है? Answer carbine machine nine M M one A S A F. Number two, carbine की लंबाई फोल बाद के साथ कितना होता है? आंसर उन्नीस इंच, नाइनटीन इंच होता है। नंबर थ्री, कार्बाइन की लंबाई खुले बाद के साथ के कितना होता है? आंसर ट्वेंटी सेवन इंच। फोल बाद के साथ उन्नीस इंच और खुले बाद के साथ सत्ताईस इंच। नंबर फोर, कार्बाइन मशीन का कुतर कितना होता है? कार्बाइन मशीन का कुतर नाइन एम एम होता है। नंबर फाइव, कार्बन का साइट रेडियस, कार्बाइन का साइट रेडियस कितना होता है? Answer sixteen point one inch. Number six, carbine की बैरल की लंबाई कितनी होती है? कार्बाइन की बैरल की लंबाई सेवन पॉइंट एट इंच होता है। नंबर सेवन, कार्बाइन का वजन कितना होता है? आंसर सिक्स पाउंड चार औंस, सिक्स पाउंड चार औंस होता है। नंबर एट, कार्बाइन की खाली मैगजीन का वजन कितना होता है? खाली मैगजीन का वजन कितना होता है? कार्बाइन की खाली मैगजीन का वजन टेन औंस, दस औंस। नंबर नाइन, कार्बाइन की भरी मैगजीन के साथ कितना वजन होता है? कार्बाइन की भरी मैगजीन के साथ एक पाउंड आठ औंस। नंबर टेन, कार्बाइन की बेनेट का वजन कितना होता है? कार्बाइन की बेनेट का वजन दस औंस। नंबर इलेवन, कार्बाइन का वजन बेनेट और भरी हुई मैगजीन के साथ कितना होता है? बेनेट और भरी हुई मैगजीन के साथ आठ पाउंड छः औंस। नंबर ट्वेल्व, कार्बाइन से कितने किस्म के फायर किया जाता है? कार्बाइन से दो किस्म का फायर किया जाता है, सिंगल शॉट और ऑटोमेटिक। सिंगल शॉट और ऑटोमेटिक। नंबर थर्टीन, फायर के दौरान अगर कार्बाइन, कार्बाइन का राउंड ख़त्म हो जाता है तो सल वाले पुर्जे कहाँ रुकेगी? दोस्तों इसका पुर्जा आगे ही रुकेगा। नंबर फोर्टीन, दूर दुश्मन होने पर कार्बाइन को किस पोजीशन से फायर किया जाता है? स्टैंडिंग पोजीशन। दूर दुश्मन पे स्टैंडिंग पोजीशन और नज़दीक दुश्मन में बैटल क्राफ्ट पोजीशन में।
नंबर फिफ्टीन, नज़दीक दुश्मन होने पर कार्बाइन को किस पोजीशन से फायर किया जाता है? दोस्तों ये तो आपको बता ही दिया हूँ, बैटल, बैटल कार्ड पोजीशन से किया जाता है। नंबर सिक्सटीन, कार्बाइन कौन सी सिद्धांत पर काम करता है? Carbine blue black with API के सिद्धांत पर काम करता है। नंबर सेवेंटीन, कार्बाइन में कितने ग्रूज होते हैं? आंसर छः ग्रूज होते हैं। नंबर एटीन, कार्बाइन के ग्रूज का घुमाव किस तरफ होता है? आंसर दाहिने की तरफ होता है। दोस्तों हमारा वीडियो को अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हर वीडियो का नोटिफिकेशन के लिए हमारा बेल आइकन को दबाने मत भूलिएगा दोस्तों। और इत-, जल्दी ही मैं आप लोगों के सामने एलडीसी का PROFESSIONAL KNOWLEDGE का और वीडियो लाऊंगा जितना जल्दी हो सके। नंबर नाइनटीन, कार्बाइन का मजल वेलोसिटी कितना है? आंसर बारह सौ अस्सी फीट। नंबर ट्वेंटी, कार्बाइन के मैगजीन में कितने राउंड आते हैं? आंसर थर्टी फोर आते हैं, लेकिन थर्टी टू ही भरे जाते हैं। थर्टी फोर आते हैं, थर्टी टू ही भरे जाते हैं। नंबर ट्वेंटी वन, कार्बाइन का साइक्लिक रेट ऑफ फायर क्या है? पाँच सौ से छः सौ राउंड पर मिनट। दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। Number twenty two, nine M M carbine में कौन कौन सी रुके पड़ती है? आंसर खाली मैगजीन, अनफिट मैगजीन, चैम्बर में मोटा राउंड, बॉडी में रुक, मिस फायर। अनफिट मैगजीन होता है, खाली मैगजीन होता है, चैम्बर में मोटा राउंड होता है, बॉडी के रुक, मिस फायर। ये नाइन एम एम कार्बाइन का रोग है। नंबर ट्वेंटी थ्री, कार्बाइन का बेनेट के साथ लंबाई कितनी है? कार्बाइन का बेनेट के साथ थर्टी फोर पॉइंट फाइव इंच होता है, thirty four point five inch. Number twenty four, carbine को ले जाने के लिए कितने तरीके हैं? आंसर तीन तरीके हैं, sling arm position, tall chest position, माला या हार पोजीशन। नंबर ट्वेंटी फाइव, कार्बाइन में रिकॉइल स्प्रिंग का क्या काम है? आंसर ब्रिज ब्लॉक को आगे ढकेलना। नंबर ट्वेंटी सिक्स, कार्बाइन की अप्लाई सेफ्टी क्या है? आंसर सेंस लीवर। कार्बाइन की अप्लाई सेफ्टी है सेंस लीवर।
नंबर ट्वेंटी सेवन, कार्बाइन को जीरो करने के लिए कौन से साइड का हरकत देते हैं? फोर साइड का। नंबर ट्वेंटी एट, कार्बन का सही एम पी आई कहाँ बननी चाहिए? आंसर निशान के जगह से दो इंच नीचे और दो इंच बाएं। नंबर ट्वेंटी नाइन, अगर इजेक्टर टूट जाए तो क्या केस बाहर आएगा? आएगा, क्योंकि carbine blue black with API की सिद्धांत पर काम करता है, इसीलिए केस बाहर आएगा। नंबर थर्टी, कार्बाइन का कारगर रेंज कितना है? आंसर सौ गज है। दोस्तों, ये चैनल में, हमारा चैनल में GENERAL KNOWLEDGE, SSC GD, TRADESMAN, RAILWAY, NTPC CLERK, CRPF, BSF या ऑल आर्म फोर्स डिपार्टमेंट का क्वेश्चन प्लस आंसर मिलेगा। INDIAN ARMY and all department के एग्जाम का इसमें आपको हेल्पफुल वीडियो मिलेगा, जैसे GENERAL KNOWLEDGE वगैरह। दोस्तों, आज का वीडियो इतने में समाप्त हुआ है। वीडियो को अच्छा लगा है तो लाइक, कमेंट, शेयर कीजिएगा, हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाने मत भूलिएगा। इससे आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन को आपको जल्दी मिलेगा। दोस्तों, मिलते हैं अगली अगली वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।